Welcome to Mamta's kitchen friends. आज हम बनाएंगे उत्तर भारत और ख़ास करके राजस्थान और यूपी का बहुत ही फेमस और बहुत ही टेस्टी kanji vada. खास करके दिवाली के बाद और Holi के आसपास के टाइम में ये kanji vada बनता है और ये कांजी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम को ये ठीक करता है। राजस्थान और बिहार का ये स्ट्रीट फूड भी माना जाता है। तो चलिए बनाते हैं एकदम ओरिजिनल तरीके से बहुत ही टेस्टी और एकदम हेल्दी kanji vada. सबसे पहले हमें कांजी को तैयार करना है। इसके लिए हमने कुछ मसाले लिए हैं। इसके लिए सबसे पहले हम राई की दाल लेंगे और साथ में लेंगे लाल मिर्च पाउडर, हींग, हल्दी पाउडर और सॉल्ट है, थोड़ा सरसों का तेल है और थोड़ा ये ब्लैक सॉल्ट। एक मिक्सचर जार के अंदर दो टेबलस्पून राई की दाल को ले लेंगे। आप साबुत राई भी ले सकते हैं। और ब्लैक सॉल्ट वन फोर्थ टीस्पून जितना और सॉल्ट डालेंगे वन टीस्पून जितना। तो ये सॉल्ट भी डाल दिया है। और हींग डालेंगे हाफ टी स्पून जितनी। तो ये हींग भी हमने डाल दी है। और वन फोर्थ टी स्पून जितनी हल्दी पाउडर। और इसे हमें हाफ क्रश कर लेना है। तो ये हाफ क्रश हमारा हो गया है। तो इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसके अंदर वन फोर्थ टीस्पून जितने लाल मिर्च डालेंगे और वन फोर्थ टीस्पून जितना सरसों का ऑयल डालेंगे और वन से टू टेबलस्पून जितना पानी डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और हाथ से इसे अच्छे से फेंट लेना है। हमने अभी यहाँ पर पानी डाला, आप पानी की जगह दही भी डाल सकते हैं। तो ये एकदम अच्छे से फेंट चुका है। तो इसे हम एक कांच की बोतल में डाल देंगे। तो ये हमने इसके अंदर डाल दिया है। कांच की बोतल को अच्छे से वॉश करके, क्लीन करके, धूप में सुखा कर यूज़ करें। तो ये सारा मसाला कांच की बोतल के साइड में चिपका देंगे। तो इस तरह हमने सारे मसाले को बोतल के अंदर चिपका दिया है। और एक कटोरी के अंदर एकदम जलता हुआ कोयला डालेंगे और इसके ऊपर वन फोर्थ टीस्पून जितनी हींग डालेंगे और इसके ऊपर हाफ टी स्पून जितना सरसों का ऑयल डालेंगे। और इस कटोरी को ये जो मसाले वाली बोतल हमने तैयार की है इसके अंदर धीरे से रख देंगे और ढक्कन को बंद कर देंगे और हाफ मिनट तक इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। हाफ मिनट के बाद इसे खोल लेंगे और कोयले वाली कटोरी को धीरे से निकाल लेंगे। तो ये कटोरी निकाल ली है, देख सकते हैं। और ये हमने पानी ले लिया है एक लीटर जितना, एकदम गर्म करके इसको एकदम ठंडा करके लिया है। तो ये पानी इसके अंदर डाल देंगे और पानी के साथ मसाला एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप मिनरल वाटर या तो आरओ का पानी यूज़ कर रहे हो तो पानी को गर्म करने की ज़रूरत नहीं है। और ये पानी एकदम अच्छे से हमारा फर्मेट हो, इसके लिए एक टिप है। तो इसके अंदर वन फोर्थ टीस्पून जितनी शुगर डाल दीजिए। पानी को हमें मीठा नहीं बनाना है, लेकिन इतनी शुगर हमारे पानी को फर्मेंटेशन के लिए बहुत ही यूज़फुल होगी। अब इसका ढक्कन बंद कर दीजिए और तीन से चार दिन तक गर्म जगह पर छोड़ दीजिए। हो सके तो दिन में दो तीन घंटे तक धूप में रख दीजिए इसे। तो चार दिन के बाद कांजी हमारी तैयार है। इसे ओपन कर लेते हैं। बीच बीच में हमने इसको चला लिया था। तो देख सकते हैं कांजी हमारी एकदम रेडी है। थोड़ी खट्टी भी ये हो चुकी है, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार है। इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो कांजी को हमने एक बाउल में निकाल लिया है। इस कांजी में आप नमकीन बूंदी या तो बड़े डालकर सर्व कर सकते हैं। हम इसके साथ यहाँ पर बड़े बनाएंगे। बड़े बनाने के लिए पीली मूंग की दाल और उड़द की दाल ली है। वन कप जितनी मूंग की दाल को अच्छे से वॉश करके इसे तीन से चार घंटे तक भिगो कर लिया है। और वन फोर्थ कप जितनी हमने उड़द दाल ली है, इसे भी तीन से चार घंटे तक भिगो दी है। इसका पानी निकाल दिया है। साथ में दो हरी मिर्च और एक बड़ा टुकड़ा अदरक का लिया है। इन सारी चीज़ों को हमें पीसना है, तो इसके लिए एक मिक्सचर जार ले लेंगे। इसके अंदर हरी मिर्च और अदरक डाल देंगे। साथ में मूंग की दाल और उड़द दाल भी डाल देंगे। तो ये मूंग की दाल को हमने डाल दिया है। पानी इसके अंदर ज़्यादा नहीं डालना है। और साथ में ये उड़द की दाल को भी हमने डाल दिया है और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। ज़रूरत पड़े तो आप तीन चार टेबलस्पून पानी डाल सकते हैं। दाल को हमने अच्छे से पीस लिया है, इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। दाल को बाउल में निकाल लिया है और इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद ये पीसी हुई दाल को हाथों से एकदम अच्छे से फेंट लेना है। ऐसा करने से बैटर एकदम हल्का हो जाएगा और बड़े हमारे एकदम सॉफ्ट बनेंगे। लेकिन इतनी सारी मेहनत ना करनी हो हाथों से फेंटने की, तो मैं इसके लिए यूज़ करूँगी व्हिप क्रीम के लिए जो हम हैंड मिक्सी यूज़ करते हैं। मेरे पास यहाँ पर वंडर शेफ का इलेक्ट्रिक हैंड मिक्सर है, इससे मैं इस बैटर को विस्क कर लूँगी। तो इससे हमारा काम एकदम आसान हो जाएगा, बिना किसी मेहनत के। हाथों से फेंटने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपके पास भी कोई भी टाइप का हैंड मिक्सी हो तो आप इसे फेंट सकते हैं इलेक्ट्रिक हैंड मिक्सी से। तो यहाँ पर हमारा बैटर बिना किसी मेहनत के एकदम हल्का हो चुका है। तो इसको साइड पर रख देंगे। एक बाउल में हमने पानी ले लिया है एक लीटर जितना। इसके अंदर वन फोर्थ टीस्पून जितनी हींग डालेंगे और हाफ टी स्पून जितना नमक डालेंगे।
अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और बड़े तलने के लिए गैस पर एक कढ़ाई रख दी है और इसके अंदर ऑयल डाल दिया है। ऑयल गर्म हो चुका है और मनचाही साइज़ में बड़े को तेल के अंदर डाल दीजिए। तेल इस वक्त काफ़ी गर्म होना चाहिए ताकि बड़े बाहर से एकदम सील हो जाए और ऑयल अंदर ज़्यादा ना जाए। तो बड़े को हमने इसके अंदर डाल दिया है। बड़े को तेल में डालने के बाद गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर दीजिए ताकि बड़े अंदर से भी अच्छे से पक जाए और लाइट गोल्डन ब्राउन तक इसे फ्राई कर ले। हमारे बड़े यहाँ पर तैयार हो चुके हैं तो इसको तेल में से निकाल कर पानी में डाल देंगे। तो इसे हमने सीधा पानी में डाल दिया है। तो सारे बड़े को इसी तरह फ्राई करके पानी में डालते जाइए। तो ये थोड़े बड़े को हमने पानी में डाला है और और फ्राई किए हुए थोड़े बड़े को हमने ऐसे ही रखा है। इसे आप ऐसे ही खा सकते हैं और इसके दही बड़े भी बना सकते हैं। ये भिगोए हुए बड़े हमें एक दो घंटे तक ऐसे ही रखने हैं ताकि ऑयल इसके अंदर से निकल जाए। तो दो घंटे के बाद ये जो पानी में हमने बड़े भिगोए थे उसको निकाल कर हम कांजी में डाल देंगे। तो ये पानी में से निकाल कर हम इस बड़े को कांजी में डालते जाएंगे। थोड़ा इसका पानी निकालते जाइए हाथों से। तो ये सारे बड़े को हमने कांजी में डाल दिया है और अब ये kanji vada हमारा बनकर तैयार है। लेकिन इसे हमें अभी सर्व नहीं करना है। इसे तीन से चार घंटे तक फ्रीज़ में रख दे, उसके बाद सर्व करें ताकि कांजी एकदम ठंडी भी हो जाएगी और बड़े के अंदर कांजी का टेस्ट भी आ जाएगा। तो ये तीन घंटे के बाद फ्रीज़ में से हमने kanji vada को निकाल दिया है और ये अब सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। कांजी बड़े को बाउल में सर्व कर देते हैं। तो थोड़ी कांजी और थोड़े बड़े को हम बाउल में डाल देते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी लगता है और हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस टाइम इसे ज़रूर पीना चाहिए। बच्चों को भी ये कांजी वड़े बहुत ही पसंद आएंगे। तो फ्रेंड्स, तैयार है एकदम ओरिजिनल तरीके से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी राजस्थान और यूपी का बहुत ही फेमस kanji vada.